जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हम लोग प्राचीन इतिहास से क्वेश्चन कर रहे थे और तो चलिए दोस्तों इस वीडियो हम लोग गुप्त काल से क्वेश्चन से शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है वह शासक जिसके दरबार में बहुत से विद्वानों को नवरत्न के रूप में अलंकृत किया गया था, तो वो दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नेपोलियन माना जाता है किन्हें? समुद्रगुप्त को माना जाता है। आइए क्वेश्चन है, सर्वप्रथम चांदी के सिक्के किनके द्वारा चलाया गया? चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा, जिसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है। गुप्त काल में बौद्ध धर्म के चित्रकारी का सबसे अच्छा नमूना मिलता है किसमें? अजंता चित्रकारी से। अगला क्वेश्चन, दूसरे चंद्रगुप्त के कार्यकाल में भारत का दौरा किया था फाहियान ने किया था। आइए क्वेश्चन, वह शासक जिसके दरबारी कवि हरिसेन थे, वो था दोस्तों समुद्रगुप्त। अगला क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी थे कौन थे दोस्तों? चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाला प्रसिद्ध चिकित्सक था। आइए देखते क्वेश्चन, गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासक थी प्रभावती गुप्ता थी। चलिए आगे देखते क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि प्रयाग प्रशस्ति जिन्हें इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के रूप में भी जाना जाता है, हमें डैश की उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। तो समुद्रगुप्त के उपलब्धि के बारे में ये जानकारी हमें प्राप्त करती। कौन ऐसा अभिलेख है दोस्तों? तो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख है। आइए क्वेश्चन है कि भारत में बीजगणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया तो आर्यभट्ट ने दिया दोस्तों। आइए क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न में से एक है तो वराह मिहिर है। अगला क्वेश्चन, भारत के नेपोलियन के नाम से जाना जाता है तो समुद्रगुप्त को जाना जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण शासकों में से चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री का नाम बताना दोस्तों, तो वो है प्रभावती गुप्त। अगला क्वेश्चन है कि विक्रमादित्य डैश प्रसिद्ध गुप्त शासक का एक अन्य नाम है, वह है चंद्रगुप्त द्वितीय है। अगला क्वेश्चन है कि सुप्रसिद्ध काव्य मेघदूत कृति है तो कालिदास की है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आइए क्वेश्चन है, प्रशस्ति में प्रशस्ति में डैश के शासकों ने अपनी उपलब्धियां लिखी तो गुप्त वंश ने लिखी दोस्तों। आइए क्वेश्चन है, गुप्त साम्राज्य के राजाओं में से डैश एक अच्छा वाणी वीणा वादक भी था, तो वो था दोस्तों समुद्रगुप्त। अगला क्वेश्चन है कि डैश युग को प्राचीन भारत का स्वर्णयुग कहा जाता है, तो गुप्त साम्राज्य को कहा जाता है, जिसे चौथी शताब्दी भी कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आइए क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय को विश्व के महान प्राचीन विश्वविद्यालयों में से एक तथा महत्वपूर्ण बौद्ध शैक्षणिक उत्कृष्टता केंद्र माना जाता है। इसकी स्थापना डैश भारतीय शासक ने की थी। ये हुआ था दोस्तों कुमारगुप्त कुमारगुप्त प्रथम के द्वारा किया गया था। किसकी? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त साम्राज्य की बागडोर संभाली थी किसने? समुद्रगुप्त ने संभाली थी।
अगला क्वेश्चन है, चौथी शताब्दी की शुरुआत में गुप्तों ने डैश में एक छोटा सा साम्राज्य स्थापित कर लिया था, तो वो मगध ने किया था। अगला क्वेश्चन है, डैश नगर गुप्त वंश की राजधानी थी, तो वो थी दोस्तों पाटलिपुत्र। अगला क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन थे दोस्तों? तो वो थे श्री गुप्त। आगे क्वेश्चन है, गुप्त काल के दौरान चीन के डैश यात्री ने भारत का भ्रमण किया था, तो फाहियान ने किया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य का डैश ईस्वी में गुजरात तक विस्तार कर लिया था, तो 390 ईस्वी में। आगे क्वेश्चन है, भीतरी स्तंभ शिलालेख गुप्त साम्राज्य के शासनकाल के समय की है, जो संबंधित है किससे? स्कंदगुप्त से दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मंदसौर प्रशस्ति अधिक उपलब्धियों का विवरण प्रस्तुत करता है कुमारगुप्त प्रथम। अगला क्वेश्चन है, शक विजय के संदर्भ में सबसे सबल प्रमाण नरेश की रजत मुद्राएं हैं, तो चंद्रगुप्त द्वितीय की। अगला क्वेश्चन है, रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय था। अगला क्वेश्चन, भारत का नेपोलियन के नाम से जाना जाता है किसे? तो समुद्रगुप्त द्वितीय को, समुद्रगुप्त को जाना जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, शक विजेता जाना जाता है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा। शक विजेता जाना जाता तो चंद्रगुप्त द्वितीय के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, गुप्त शासक जिन्होंने हूणों पर विजय प्राप्त की, वो दोस्तों है स्कंदगुप्त। अगला क्वेश्चन, गुप्त स्वर्ण मुद्रा को कहा जाता था, दिनार कहा जाता था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, गुप्त अभिलेखों में दिनार किसका, जिसका वाचक है वह है कांस्य सिक्का का। आइए क्वेश्चन है, चार सौ सैंतीस से अड़तीस ईस्वी के मंदसौर अभिलेख में एक भव्य सूर्य मंदिर के निर्माण का उल्लेख मिलता है, वह रेशम बुनकरों श्रेणी। अगला क्वेश्चन है, सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली बुद्ध प्रतिमा का अलंकित है, गुप्त काल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत में वह वंश जिसके शासनकाल को स्वर्ण युग कहा जाता है, तो गुप्त को। आगे क्वेश्चन है, राजवंश जो हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ वह गुप्त है दोस्तों। आगे क्वेश्चन, भाग और बलि थे तो राजस्व के स्रोत थे। अगला क्वेश्चन है, अधोलिखित में गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है, तो वह दोस्तों दिनार है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा थी सांख्य। कर्म का सिद्धांत दोस्तों किससे संबंधित है, तो वह मीमांसा से है। अगला क्वेश्चन, योग दर्शन के प्रतिपादक है, तो पतंजलि है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन, न्याय दर्शन को प्रचारित किया था, तो गौतम ने किया था।
आइए क्वेश्चन है, भारत में अस्तित्व आस्तिक तथा नास्तिक संप्रदायों में विभेदक लक्षण है तो वेदों की प्रामाणिकता में आस्था। कामरूप में वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाया शंकर देव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज गणित के क्षेत्र में योगदान के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं तो भास्कर को जाने जाते हैं। कालिदास द्वारा रचित मालविका अग्निमित्र नामक का नायक कौन था दोस्तों? अग्निमित्र था। आइए क्वेश्चन है, कांस्य रथ कांस्यस्थ जाति का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया है तो याज्ञवल्क्य में। दास मुक्ति का अनुष्ठान का विधान का सर्वप्रथम किया था नारद ने। पुंडवर्धन भुक्ति अवस्थित थी उत्तर बंगाल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल में उत्तरी उत्तर भारतीय व्यापार संचालित होता था तो ताम्रलिपिक बंदरगाह पे। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय संदर्भ प्राप्त हुआ है दोस्तों, एरन अभिलेख से हमें जानकारी मिली है इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है, कुमार गुप्त प्रथम के मंदसौर अभिलेख में श्रेणी का उल्लेख है तो रेशम बुनकरों में, रेशम बुनकरों श्रेणी में है। आइए क्वेश्चन, चांदी के सिक्के जारी करने वाला प्रमुख गुप्त शासक था तो चंद्रगुप्त द्वितीय था। अगला क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख वाले स्तंभ पर किसका लेख मिलता है दोस्तों? तो दोस्तों इसका जहांगीर का अभिलेख मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए क्वेश्चन है कि वह गुप्त शासक जिसको पहली बार अभिलेख जारी करने का दायित्व दिया जाता है तो समुद्रगुप्त को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना डैश द्वारा पांचवीं शताब्दी में की गई थी तो कुमार गुप्त के द्वारा किया गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, गुप्त साम्राज्य के प्रसिद्ध स्रोत प्रयाग प्रशस्ति को डैश के रूप में जाना जाता है तो इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के, के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, गुप्त काल को प्रारंभ करने का श्रेय डैश को दिया जाता है तो चंद्रगुप्त द्वितीय प्रथम को दिया जाता है। गुप्त काल को प्रारंभ करने का श्रेय किन्हें दिया जाता है तो चंद्रगुप्त प्रथम को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वाकाटक वंश का सीधा संबंध डैश से था तो चंद्रगुप्त द्वितीय से था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि वाकाटक साम्राज्य की महारानी प्रभावती गुप्त कुबेर नागा और डैश की बेटी थी तो चंद्रगुप्त द्वितीय की थी दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण बंदरगाह शहर था, वो था ताम्रलिप्त। आगे क्वेश्चन है, गुप्त शासकों के अधीन प्रशासन के संदर्भ में भुक्ति शब्द का अर्थ क्या एक प्रांत है दोस्तों। आगे क्वेश्चन है, गुप्त शासकों के संदर्भ में विधि विधि शब्द डैश को संदर्भित करता है, वो करता है दोस्तों प्रशासनिक इकाई को करता है। आगे क्वेश्चन है, गुप्त शासक डैश ने लिच्छवी वंश की लड़की से विवाह किया था, वो क्या था दोस्तों? चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था।
अगला क्वेश्चन, तीन सौ उन्नीस ईस्वी से पाँच सौ पचास ईस्वी के बीच डैश ने भारत पर शासन किया था, वो दोस्तों क्या था? गुप्त राजवंश ने। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन था दोस्तों? तो समुद्रगुप्त था। आइए क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य का वह पहला शासक जिसने महाराज अधिराज की पदवी धारण की थी, वो भी दोस्तों कौन थे? चंद्रगुप्त। अगला क्वेश्चन, गुप्त शासकों ने डैश नाम का जुर्माना लगाया था जो हल रखने वाले प्रत्येक कृषक द्वारा भुगतान किया जाने वाला एक हल कर था, वो था हलीब कर था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, चीनी यात्री सुंग युंग सुंग युन भारत आया था तो पाँच सौ अठारह ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, छठी शताब्दी की शुरुआत में भारत की यात्रा पर आने वाले चीनी तीर्थयात्री कौन थे दोस्तों? सुंग यन थे। अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक है दोस्तों गुप्तोत्तर काल से प्रश्न है। अब क्वेश्चन है कि हर्षवर्धन के शासन काल के दौरान डैश नई राजधानी थी जो थानेश्वर से स्थानांतरित हुई थी, तो कन्नौज थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, हर्षवर्धन की राजधानी थी दोस्तों कन्नौज। पाल राजवंश के सर्वप्रथम राजा थे गोपाल। हर्षवर्धन ने पांच इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया। ये पांच इंडीज कौन थे दोस्तों? पंजाब थे, कन्नौज थे, बंगाल, बिहार और उड़ीसा थे। अगला क्वेश्चन है, वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था, तो वह दोस्तों प्रयाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कन्नौज के पूर्व हर्षवर्धन शासक था तो थानेश्वर का था। अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन डैश से संबंधित था तो पुष्यभूति वंश से था। आइए क्वेश्चन, रवि कीर्ति का ऐहोल शिलालेख पुलकेशिन द्वितीय की डैश पर विजय के बारे में विस्तार से वर्णन करता है, तो हर्ष। आइए क्वेश्चन है, हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था तो जुआन जंग, जिसे ह्वेनसांग भी कहा जाता है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? तो बाणभट्ट थे। अगला क्वेश्चन, चीनी यात्री ह्वेनसांग डैश के शासनकाल में भारत आया था। हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान वो चीनी चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत आया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, डैश एक चीनी बौद्ध भिक्षु था जिसने नालंदा में बौद्ध शास्त्रों का अध्ययन किया था और 627 से 643 ईस्वी तक भारत की 17 वर्ष की लंबी यात्रा के लिए प्रसिद्ध है। वह है दोस्तों ह्वेनसांग। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए क्वेश्चन है, हर्षवर्धन के मृत्यु के बाद प्रतिहार पाल एवं राष्ट्रकूट वंश के राजाओं ने डैश पर आधिपत्य प्राप्त करने के लिए एक दूसरे के लिए प्राप्त करने के लिए दूसरे के साथ युद्ध किया। तो कन्नौज पर प्राप्त कन्नौज पर दोस्तों आधिपत्य प्राप्त करने के लिए एक दूसरे से क्या किया, युद्ध किया था। अगला क्वेश्चन है, डैश चीनी यात्री नालंदा आया और तथा छात्र और शिक्षक के रूप में दोनों में एक काम किया, तो वो है ह्वेनसांग दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बाणभट्ट डैश के दरबारी कवि थे, तो राजा हर्षवर्धन के थे। अगला क्वेश्चन है, हर्ष की मृत्यु के बाद सातवीं शताब्दी के आसपास डैश प्रभुत्व में आए और उनके काल को भारत के अंधे युग के रूप में जाना जाता है, तो राजपूत।
अगला क्वेश्चन, चीनी यात्री सिंह डैश में तीन वर्ष रुक कर संस्कृत सीखा था, ताम्रलिप्त, ताम्रलिप्त में। अगला क्वेश्चन, नौवीं शताब्दी में स्थापित प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना डैश ने करवाई थी, तो धर्मपाल के द्वारा कराया गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, सबसे प्रसिद्ध पशुचारण और शिकारी जनजातियों मंगोल बसे हुए थे कहाँ? तो मध्य एशिया में। अगला क्वेश्चन है, विद्याशक्ति डैश वंश का संस्थापक था, तो दोस्तों वो था वाकाटक वंश का। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए क्वेश्चन है, बाणभट्ट ने हर्षचरित में किस मौर्यकालीन शासक का उल्लेख किया है? तो बृहद्रथ का। आइए क्वेश्चन है, राजा जिनको जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुना गया, तो गोपाल, नंदीवर्मन, पल्लव, वमल को। आइए क्वेश्चन है, स्तूप जिसमें आर्यक स्तंभ की विशेषताएं प्राप्त होती है, अमरावती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तूप जिसमें आर्यक स्तंभ वाले मंच की विशेषताएं मिलती है, तो अमरावती और नागार्जुनकोंड। आइए क्वेश्चन, शासन, शासक जिसने चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था, तो प्रवरसेन प्रथम ने, प्रवरसेन प्रथम के द्वारा किया गया था। आइए क्वेश्चन, वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित है, तो गुजरात में दोस्तों। छठवीं शताब्दी शता-, छठी शताब्दी, छठवीं सातवीं शताब्दियों में एक मौर्य वंश कहाँ शासन कर रहा था? तो लाट में। अ, कदम्बों की राजधानी वन, बनवासी स्थित थी, तो गोवा में दोस्तों। आइए क्वेश्चन है, प्रतिहार अभिलेखों में संदर्भित सिक्कों का नाम था, तो द्रम था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के हर्षुत शहर का निर्माण किया था, तो हर्षवर्धन के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था, तो कन्नौज तथा प्रयाग में। आइए क्वेश्चन, हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री डैश ने भारत की यात्रा की थी, तो हिंसा ने किया था दोस्तों। आइए क्वेश्चन, डैश ने शासनकाल में चीनी यात्री हिंसा भारत आया था, तो हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान आया था दोस्तों। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, सभी एग्जाम, एस एस सी एग्जाम में भी, यूपी पीसीएससी पीएससी के भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों। आइए क्वेश्चन है कि भारतीय सम्राट हर्ष की जीवनी हर्षचरित डैश ने लिखी थी, तो बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था दोस्तों। आइए क्वेश्चन है, राजा शशांक जिनके विरुद्ध हर्षवर्धन ने युद्ध की घोषणा की थी, डैश साम्राज्य के शासक थे, तो गौड़ साम्राज्य के थे दोस्तों। बाणभट्ट ने राजा डैश की जीवनी लिखी, तो हर्षवर्धन ने लिखी थी दोस्तों। बाणभट्ट ने राजा हर्षवर्धन की जीवनी लिखी थी, बाणभट्ट के द्वारा लिखा, लिखा गया था दोस्तों। किसकी जीवनी? हर्षवर्धन की जीवनी। आइए क्वेश्चन है, हर्षचरित कन्नौज के शासक हर्षवर्धन की जीवनी है जो उनके दरबारी कवि डैश द्वारा संस्कृत में रचित है, तो संस्कृत में रचित तो बाणभट्ट के द्वारा। आइए क्वेश्चन है, चीनी या तीर्थयात्री जो बौद्ध ग्रंथों की तलाश में भारत आया था, तो हिंगसंग आया था दोस्तों। आइए क्वेश्चन है, चालुक्य शासक पुलकेशिन का हर्षवर्धन पर विजय का वर्ष था दोस्तों 618 ईस्वी में। राजा हर्षवर्धन अपने भाई डैश की मृत्यु के बाद थानेश्वर और कन्नौज के सिंहासन पर प्रभुत्व स्थापित किया तो राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद। आइए क्वेश्चन है, मंगलुरु स्थित मंदिर भगवान शिव के एक अवतार को समर्पित है तो कादरी मंजुनाथ मंदिर। पृथ्वी द्वारा सूर्य के परिक्रमा के लिए लगने वाला समय की गणना करके करने वाला प्रथम भारतीय खगोल शास्त्री थे तो भास्कराचार्य थे। आइए क्वेश्चन दोस्तों, सूची वन को सूची दो में मिलाना है दोस्तों। तो दोस्तों ये फाह्यान हो जाएगा तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी हो जाएगा। ह्वेनसांग आया था छः सौ उनतीस से छः सौ पैंतालीस ईस्वी हो जाएगा दोस्तों। इत्सिंग आया था छः सौ इकहत्तर से छः सौ तिरानवे ईस्वी के बीच में और अल मसूदी आया था नौ सौ पंद्रह से नौ सौ सोलह ईस्वी के बीच में आई थी।